राजन गाव में रविवार से इशाली खेल प्रतियोगिता शुरू हो गई है। आपको बताते कि प्रतियोगिता 24 अगस्त से 27 अगस्त तक चलेगी। प्रतियोगिता में पाथ संभागव की हौकी टीम में भाग ले रही है। प्रतियोगिता में बस्तर, सर्गुजा, रायपुर, दुर्क और बिलास्पुर संभाग भाग ले रहे हैं। जिसमें दो वर्ग हैं, एक में 15 वर्ष बालक खेलेंगे और दूसरे में 17 वर्ष बालक और बालका टीम खेलेगी। जिए आज हांकी हमारे 24 स्कूट घाटन है और 27 को इसका समापन है, इसमें हमारे प्रतियुक्ता यहां पर हमारी शुरुवात हो गई है। बच्चे हमारे बस्तर, बलाशपूर, राइपूर, सरगुजा और दुर्गुजा, हमारे रुकने के उनकी सबसे बड़ी ही वस्ता यह हो गई कि इंटरनेशनल इस स्टेडियम के आसपास ही हम लोगों ने उनको सबको रुकवाया है, जिसे बक्सी स्कूल है, इस्टेडिय जो संभाग लेके आता है, उसके लिए क्या है, उन लोग खुद जिम्मेदार होते हैं, क्या खिलाना है, क्या करना है, सासन से उनको मेनू दिया जाता है, उस मेनू के हिसाफ से उनको खाना खिलाना हो, जो इसमें जो टीम जीतेगी वो जाएगी दिल्ली जाएगी, और इस पानी रही तो भी एस्ट्रोटर्फ है मैस होता ही है अभी तो नेशनल में तो पूरा पानी में हुआ है और हो जाता है बहुत जब बाल नहीं कलती तभी मैश रुखता है नहीं बच्चे लोग को नहीं होता पर बड़े जो बड़े प्लेयर रहते हैं उसको इंजूरी चांसे बच्चे लोग का बड़ी थोड़ा सा हलता रहता तो दिक्कत नहीं होता है